जीवमजीवं दव्वं जिणवरवसहेण जैनणे देठं देविन्दविन्दवन्दं वंदे तं सव्वदा शीर्षा। द्रव्य संग्रह परम मांगलिक ग्रंथ है। आचार्य नेमीचंद द्वारा यह लिखा गया है। इसमें अंठावन गाथा हैं, प्राकृत भाषा में लिखा गया है। सात तत्व, छह द्रव्य, नौ पदार्थ, मोक्ष मार्ग, ध्यान का बहुत सुंदर इसमें वर्णन है। जीव के नौ अधिकारों में से अभी तक अपन ने जीवो, उपयोग में, अमुत्ति, कत्ता, भोत्ता ये सब देखा था। अब देखेंगे सदेह परिमाणो। जीव जो है सदेह परिमाण वाला है। देह का परिमाण जितना होता है उतना जीव का परिमाण है, ऐसा बताएंगे। व्यवहार से जीव का परिमाण कितना है और निश्चय से जीव का परिमाण कितना है। वैसे तो जीव का जो आकार है कोई निश्चित आकार नहीं होता है, ऐसा प्रवचन सार में भी आचार्य भगवान कुंदकुंद स्वामी ने कहा है कि जो संठान है जीव का वो निश्चित नहीं होता है, क्योंकि निश्चित हो जाएगा तो आत्मा जो है अन्य अन्य पर्यायों में जो जाती है, जैसे कि वह चींटी बनती है, कभी मच्छर बनता है, कभी वही हाथी रूप में जाता है, तो छोटे बड़े सभी शरीरों में यह आत्मा होती है, तो फिर ये आत्मा कभी छोटी कभी बड़ी कैसे हो पाएगी। इसलिए कहा कि आत्मा का कोई निश्चित आकार नहीं होता है। जैसे कि पानी का अपना कोई आकार नहीं होता है, जिस जिस पात्र में वो पानी जाता है वह पानी का आकार उस पात्र के अनुरूप हो जाता है। यदि अपन पानी को गिलास में डालते हैं तो वह गिलास के आकार का पानी हो जाता है। उसी को जग में डालते हैं तो वह पानी जग के आकार में हो जाता है। उसी को मटके के रूप में डालते हैं तो मटके के आकार में हो जाता है। सुराही में डालते हैं तो सुराही के आकार का हो जाता है। तो अपन ने देखा जैसे जैसे पात्र अलग अलग होते जा रहे हैं पानी का आकार भी वैसे ही होते जा रहा है। ऐसे ही इस जीव का जो जो शरीर प्राप्त होते जाता है तो जीव का आकार भी संस्थान भी उसी रूप होते जाता है। तो यहाँ पर व्यवहार से जीव का परिमाण कितना है और निश्चय से जीव का परिमाण कितना है, इस बात की यहाँ पर व्याख्या गाथा नंबर दस से की जाएगी। सभी लोग अपनी पुस्तक में गाथा नंबर दस निकाल लेंगे। सर्वप्रथम इस गाथा का बोर्ड के माध्यम से उच्चारण करेंगे, पढ़ेंगे और अर्थ को भी समझेंगे। द्रव्य संग्रह गाथा नंबर दस। उच्चारण करेंगे। अणु, गुरु, देह, पमाणो, उव संघारप्प, ये पातक लेंगे। उव संघारप्प सप्पदो चेदा, सप्पदो चेदा, असमुहुदो असमुहुदो व्यवहारा, निश्चयनयदो निश्चयनयदो, असंख देशो वा, असंख देशो वा। एक बार पुनः अणु गुरु देह पमाणो उवसंघारप्प सप्पदो चेदा असमुहुदो व्यवहारा निश्चयनयदो असंख देशो वा। इस प्रकार से इसका उच्चारण हुआ। एक बार पुनः पूर्ण रूप से गाथा को पढ़ते हैं। अणुगुरु देह पमाणो उपसंहारप्प सप्पदो चेदा असमुहुदो व्यवहारा निश्चय दो असंख देशो वा। अब एक एक शब्द का अर्थ देखते हैं। अणु गुरु, अणु मतलब छोटा और गुरु मतलब बड़ा। छोटे बड़े देह, देह मतलब शरीर, पमाणु मतलब प्रमाण। छोटा शरीर, बड़ा शरीर, प्रमाण। आत्मा जो है चेदा, चेदा मतलब आत्मा, छोटे बड़े देह प्रमाण होती है। कैसे होती है, किस कारण से होती है? क्योंकि आत्मा में उपसंहार और पसप्पदो प्रसार। उपसंहार का मतलब होता है संकोच और पसप्पदो का मतलब होता है विस्तार। आत्मा में उपसंहार और पसप्पदो अर्थात विस्तार, संकोच और विस्तार गुण के कारण से, यहाँ पंचमी लगी है ना, से, उपसंहार से और पसप्पत के कारण से यह चेदा आत्मा जो है अणुगुरु देह प्रमाण हुआ करती है। अपने अपने देह, छोटे बड़े देह प्रमाण होती है संकोच और विस्तार गुण के कारण। असमुहदो व्यवहारा, और ये कैसे होती है? व्यवहार नय से होती है। किसने से होती है? लेकिन इसमें कंडीशन है असमुहदो, ये समुद, समुद और आ लगा दिया मतलब रहित, समुद दो, ये पंचमी अर्थक प्रत्यय लगा हुआ है। समुद्घात को छोड़ करके व्यवहार व्यवहार नय से, ठीक है, समुद्घात एक होता है, अभी उसका वर्णन करेंगे। तो व्यवहार नय से देह प्रमाण जो आत्मा है वो समुद्घात की अवस्था को छोड़ने से, ठीक है ना, उस अवस्था को छोड़ दिया जाए, समुद्घात की अवस्था को ना लिया जाए, उसको छोड़ करके आ मतलब रहित, समुद्घात से रहित आत्मा व्यवहार व्यवहार नय से उपसंहारप सपदो संकोच विस्तार गुण के कारण अणु गुरु देह पमानो छोटे बड़े शरीर प्रमाण होती है। वह निश्चय नय दो, निश्चय नय दो, निश्चय नय से, किंतु निश्चय नय से असंख्य देशो वा, असंख्य देशो, आत्मा कितनी है? असंख्यात प्रदेशी है। कितनी है आत्मा? आत्मा का आकार निश्चय नय से कितना है? असंख्यात प्रदेशी है। और व्यवहार नय से अपने अपने देह प्रमाण हुआ करती है। ये जो है इसका अर्थ हुआ। और इसका अन्वय रूप से अर्थ जो है देखते हैं। अन्वयार्थ देखेंगे, यहाँ पर लिखा है चेदा आत्मा व्यवहारा व्यवहार नय से असमुहदो समुद्घात के सिवाय अन्य सब समयों में उपसंहारप सपदो संकोच विस्तार गुण होने के कारण अणु गुरु देह पमाणो अपने छोटे बड़े शरीर के प्रमाण है। वा और निश्चय नय दो, निश्चय नय से असंख्य देशो असंख्यात प्रदेशी है।
इस प्रकार से यहाँ पर गाथा दस में आचार्य भगवान कह रहे हैं कि जो जीव का जो आकार है वो कितना है, तो कहते हैं कि शरीर नाम कर्म के उदय से यह जीव जो है शरीर को प्राप्त होता है। कभी छोटे शरीर को प्राप्त होता है, कभी बड़े शरीर को प्राप्त होता है। सबसे छोटा जो शरीर है वह सूक्ष्म लब्धि अपर्याप्तक जीव के होता है। ऐसे भी छोटे से शरीर को एक सुई रखो, वहाँ पर भी अनंत जीव हों। ऐसे छोटे से शरीर को प्राप्त होने वाला जीव का जो आकार है और बड़े से बड़े शरीर प्रमाण, बड़े से बड़े शरीर प्रमाण जैसे राघव मत्स्य आदि हैं, उनकी कितनी बड़ी जीव की अवगाहना होती है, उतने बड़े रूप से आत्मा का आकार ये जो है शरीर नाम कर्म के उदय के कारण होता है। जैसे कहा जाता है कि दीपक का जो प्रकाश है छोटे घड़े में और बड़े घड़े में यदि रख दिया जाए तो उसका प्रकाश उतना ही रूप हो जाता है। यदि हम उस दीपक को छोटे से घड़े में रख दें तो उसका प्रकाश उतने में फैलेगा और बड़े घड़े के अंदर रख दें तो उसका प्रकाश पूरे में फैल जाएगा। छोटे से कमरे में दीपक का प्रकाश और उसी दीपक को बड़े कमरे में रखें तो उसका प्रकाश जो है फैल जाता है, क्योंकि आत्मा का जो दीपक का भी स्वभाव संकोच और विस्तार है, वो अपने को संकुचित कर लेता है और बड़ा स्थान मिलता है तो वो फैल जाता है। ऐसे ही आत्मा का एक संकोच और विस्तार नाम का गुण होता है। इस बात को ध्यान रखना है कि प्रदेशों का कोई संकोच और विस्तार नहीं होता है। प्रदेश छोटे बड़े नहीं होते हैं, ठीक है ना। प्रदेश तो असंख्यात हैं और आत्मा का संकोच विस्तार होता है तो प्रदेश भी फैल जाते हैं, प्रदेश भी एक स्थान पर आकर के इकट्ठे हो जाते हैं। आत्मा फैलती है तो प्रदेश भी निकल निकल करके फैलने लगते हैं। ऐसा मानना। प्रदेश का, प्रत्येक प्रदेश का संकोच और विस्तार नहीं होता है, क्योंकि प्रदेश का जो स्थान, जो क्षेत्र है वो तो बता ही दिया गया है। एक परमाणु जितना स्थान घेरता है उतने स्थान को एक प्रदेश कहते हैं। तो प्रदेश का संकोच विस्तार करेंगे तो प्रदेश छोटे बड़े हो जाएंगे। आत्मा संकुचित और विस्तार को प्राप्त होती है, ये स्वभाव है। जैसे एक रबड़ है, रबड़ को अपन खींचते हैं तो वो बड़ी हो जाती है और छोड़ देते हैं तो छोटी हो जाती है। ऐसे ही यह आत्मा जो है जिससे भी शरीर को धारण करती है उस शरीर रूप हो जाया करती है।
इस बात से हमें यह जानना है कि जैसे अन्य लोग आत्मा को किसी एक बिंदु पर या एक स्थान पर मानते हैं, सर्वांग शरीर पे नहीं मानते हैं। कोई कहता आत्मा प्रकाश रूप है, कोई कहता आत्मा बिंदु रूप है, कोई कहता आत्मा जो है ज्ञान गुण बस छोटी सी आत्मा है, कोई कहता आत्मा फैली हुई है ज्ञान छोटा है, कोई कहता ज्ञान फैला है आत्मा छोटी है। तो इस शरीर में भी कोई कहता हृदय मात्र में आत्मा है, कोई बोलता ब्रह्म स्थान में आत्मा है, बाकी स्थान में आत्मा नहीं है। तो ऐसी बहुत सारे मत मतांतर हैं। उन सबका खंडन करते हुए आचार्य भगवान ने बिना नाम लिए हुए मत मतांतरों के और बात बता दी कि भैया आत्मा तो स्वदेह प्रमाण है, जिसकी देह में आत्मा है उसी देह प्रमाण आत्मा को मानना। पर ये आत्मा को किस अवस्था में मानना? बोले कि समुद्घात की अवस्था के सिवाय, मतलब समुद्घात की अवस्था को छोड़ करके जो शरीर अवस्था में आत्मा रहती है उसे आत्मा का प्रमाण मानना। लेकिन ये प्रमाण भी व्यवहार नय से मानना। किससे मानना? व्यवहार नय से। क्यों व्यवहार नय से? पर के अवलंबन से प्रमाण माना है ना, शरीर के अवलंबन से ही तो आत्मा का प्रमाण माना कि देखो इतना आत्मा होता है, इतनी बड़ी इतनी छोटी आत्मा होती है। तो दूसरे के अवलंबन से जब कथन करता है तो वह व्यवहार नय होता है। इसलिए यहाँ पर व्यवहार नय से आत्मा को शरीर प्रमाण मानना। अणुगुरु देह प्रमाणो, अणु मतलब छोटी, गुरु मतलब बड़ी, देह मतलब शरीर, प्रमाण मतलब उसका संस्थान आकार। तो इस प्रकार से यहाँ पर शरीर प्रमाण आत्मा छोटी बड़ी मानी जाती है, वो वो है व्यवहार नय। वा किंतु अथवा और निश्चय नय दो निश्चय नय से आत्मा को असंख्य देशो, असंख्यात प्रदेश वाला समझना। कितने प्रदेश वाला? आत्मा असंख्यात प्रदेश वाला है, तो कितनी बड़ी आत्मा हो सकती है? लोकाकाश में असंख्यात प्रदेश होते हैं, तो जितने लोकाकाश में असंख्यात प्रदेश हैं तो पूरा लोकाकाश के बराबर जो है यह आत्मा का आकार बन सकता है। उतने प्रदेश वाली आत्मा है, वह अवस्था समुद्घात की अवस्था मानी जाती है। जब आत्मा अपने मूल शरीर को छोड़े बिना संपूर्ण तीन लोक में और सर्वलोक में फैल जाया करती है, उस अवस्था का नाम समुद्घात है और वही आत्मा का निश्चय से आकार है। तो हम कितने बड़े हैं भैया? हम तो तीन लोक बराबर हैं।
तीन सौ तिरालीस घन राजू बराबर हैं, क्योंकि पूरा जो लोक है तीन सौ तिरालीस घन राजू है। ठीक है, तीन सौ तिरालीस घन राजू, सोचिए इतना पूरा बराबर आत्मा हमारा है। हमारे आत्मा में भी असंख्यात प्रदेश है। अब आपके मन में आ रहा होगा इतने सारे असंख्यात प्रदेश हैं, जब आत्मा जब वो पूरी तीन लोक रूप होती है क्या तभी प्रदेश निकलते हैं? बाकी समय प्रदेश कहाँ जाते हैं? एक दूसरे में समा जाते हैं। क्या होते हैं? प्रदेश सारे एक दूसरे में समा जाते हैं, संकोच हो जाता है। और जब आत्मा फैलती है तो सारे प्रदेश ऐसे निकलते हैं और पूरे फैलते जाते हैं और फैल के पूरे तीन लोक रूप आत्मा हो जाती है। तो निश्चय से आत्मा का जो आकार है असंख्य देशो, सूत्र में दिया ना, असंख्य देशो, असंख्य असंख्यात प्रदेश वाली आत्मा मानी जाती है। तो यहाँ व्यवहार ने से और निश्चय ने से आत्मा का प्रमाण बताया है कि आत्मा भैया कितनी है, हम जान तो लें एक बार कि आत्मा कितनी है। हमारे संपूर्ण शरीर में आत्मा है। क्या है? संपूर्ण शरीर में जहाँ जहाँ हमारा ये चर्म स्थान है, ये पूरे के पूरे स्थान में जो है आत्मा होती है। अंगुष्ठ से लेकर के यह मस्तक तक जो है संपूर्ण भाग में आत्मा पाई जाती है। जो खाली स्थान है शरीर में, उनको स्थान को छोड़ करके संपूर्ण स्थान में आत्मा का सद्भाव पाया जाता है। और आत्मा जिस शरीर में जाती है उस शरीर प्रमाण रूप आत्मा का आकार हो जाया करता है। ये सिर्फ और सिर्फ व्यवहार नय की अपेक्षा से समझना, निश्चय नय से ऐसा नहीं समझना। निश्चय नय से समझना ये संपूर्ण लोक बराबर हमारी आत्मा होती है। अब ये समुद्घात जो शब्द गाथा में आया है इसको अपन समझेंगे। समुद्घात क्या है, कितने प्रकार का होता है, कौन जीव कौन सा समुद्घात करता है, इसकी चर्चा कल करेंगे। समय हो गया है, आइए माँ jinvani की स्तुति करते हैं।
वाणी के ज्ञान ते सूझे लोकालोक, सो वाणी मस्तक नमो। सदा देत हूँ धोक, सदा देत हूँ धोक।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir, राजा बाजार, कनॉट प्लेस, नई दिल्ली एवं श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir, वैदवाड़ा, दिल्ली के अंतर्गत खंडेलवाल दिगंबर जैन पंचायत, दिल्ली। जिनेंद्र जैन नरपतिया अध्यक्ष, धीरज जैन कासलीवाल महामंत्री, विजय लोहाड़िया विक्की उपाध्यक्ष, गौरव पाटोदी मंत्री, विनोद पांड्या कोषाध्यक्ष।